हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। रशिया और यूक्रेन के बीच में जंग 24 फरवरी 2022 से शुरू हो जाते हैं और लगभग ये दो साल होने वाले हैं। ये कह पाना बहुत ही मुश्किल है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर किन शर्तों पे खत्म होंगी और कब खत्म होंगी। इस बीच एक रिपोर्ट जो तकरीबन हर बार पब्लिश होके आ रही है या तो मल्टीपल जो सोर्सेज है उनके हवाले से जो खबर आ, आ रही है वो ये है कि व्लादिमीर पुतिन भी चाहते हैं कि वो रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर है उसको खत्म करें। वैसे तो बहुत सारे रीजन होते हैं कि क्यों कंट्री बहुत दिनों तक वॉर में नहीं जाना रहना चाहता है, लेकिन उसमें से कुछ जो प्रोमिनेंट रीजन है वो ये है कि अगर कोई देश बहुत दिनों तक वॉर में रहता है तो उसके आर्मी जो होते हैं वो एग्जॉस्ट हो जाते हैं और ये पॉसिबिलिटी काफी बढ़ जाता है कि जो खुद के जो उनके फोर्स रहे या उनके जो सिविलियंस रहे वो अपने सरकार के खिलाफ ही वो बगावत कर दें। और उसके बाद होता है कि जो आर्म्स एमुनेशन है वो भी आपके पास घटना शुरू हो जाता है, क्योंकि रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा दिया गया है, इसलिए रशिया पहले की तरह अपना बिजनेस या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स या ऑयल या गैस उस तरीके से नहीं बेच पा रहा जिस तरीके से वो रशिया और यूक्रेन वॉर के पहले बेच रहा था। तो ये सब कुछ पॉइंट्स है जिस पॉइंट जिसको मद्देनजर रखते हुए व्लादिमीर पुतिन भी चाहते हैं कि इस वॉर को वो खत्म करें। लेकिन वो इस बात का भी ध्यान रख रहे हैं कि रशिया चाहता है सीज फायर करे, लेकिन वो अपने आप को वीक भी नहीं दिखाना चाहते हैं। कहने का मतलब है कि ये इनके जो इंटरमीडियरीज हैं उनसे यूएस के ऑफिशियल्स या यूक्रेन के ऑफिशियल्स से वो बात कर रहे हैं और वो जो पुतिन का जो एजेंडा है उसको वो सामने रख रहे हैं। पुतिन ऑफ कोर्स यही चाहते हो कि जब ये वॉर खत्म हो तो पूरे दुनिया में जो मैसेज जाए वो ये ना जाए कि पुतिन ने सरेंडर कर दिया, एक ऐसा मैसेज जाए कि पुतिन के डिमांड्स को मान लिया गया इसलिए पुतिन सरेंडर कर दिए हैं। अब कुछ पॉइंट्स है जो हमें जानना काफी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अब तक बीते दो सालों में कितना एरिया यूक्रेन का ऑक्यूपाई कर लिया गया है बाय रशिया। तो अप्रोक्सीमेटली जो ईस्टर्न साइड है यूक्रेन का उसको ऑलमोस्ट ऑक्यूपाई कर लिया गया है। वैसे तो एग्जैक्ट नंबर या परसेंटेज में ये कह पाना बहुत ही मुश्किल है कि कितना एरिया को कैप्चर किया गया है बाय रशिया, लेकिन रफली अगर हम ऑन अ सेफ साइड अगर हम 20% मान के चलते हैं तो ये एक नंबर सेफ साइड है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, उसके पीछे का रीजन है कि रशिया का जो क्लेम है वो बढ़ चढ़ के क्लेम है और यूक्रेन का जो क्लेम है वो ठीक उसके अपोजिट में है। इस बीच में कोई भी ऐसा न्यूट्रल कंट्री नहीं है जो ग्राउंड जीरो पे जाए और जाके वहां पे एग्जामिन करे और वो एग्जैक्ट नंबर्स बताए। जितने भी जो वेस्टर्न मीडियाज हैं वो ऑफ कोर्स यूक्रेन को ही सपोर्ट करते हैं और बहुत हद तक जो दुनिया का जो व्यू है, जो एजेंडा है, वो भी वेस्टर्न मीडियाज ही तय करते हैं। जब आप रशिया और यूक्रेन के वॉर को जब आप सुनते हैं या पढ़ते हैं या जब आप आर्ट, जब आप वीडियोस देखते हैं तो ये काफी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए ना कि हम न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से हम देखें, ना कि हम रशिया के चश्मे से देखें, ना तो हम वेस्टर्न कंट्रीज के हम चश्मे से देखें। एक जो सबसे बड़ा रीजन था रशिया और यूक्रेन के वॉर का वो ये था कि यूक्रेन नेटो को ज्वाइन करना चाहता था। अगर आप इस मैप को देख रहे हैं तो ये यूक्रेन है, ये ग्रे में इसलिए है क्योंकि यूक्रेन अभी नेटो का मेंबर नहीं है और जितने जो कंट्रीज जो आपको ब्लू में दिख रहे हैं ये सारे कंट्रीज आपके नेटो के मेंबर्स हैं। तो रशिया का, यूक्रेन का जो बॉर्डर है वो रशिया के साथ लगता है, तो कोई भी देश ये नहीं चाहेगा ना कि जो उसके दुश्मन है वो ग्रुपिंग क्रिएट करे, वो दूसरे ग्रुप का हिस्सा बने। जो पुतिन का जो एजेंडा था वो ये था कि यूक्रेन नेटो को ज्वाइन ना करें और इसको एज एन बफर जोन रखा जाए। लेकिन जो वेस्टर्न कंट्रीज थे वो लगातार जो अपना मेंबरशिप था नेटो का उसको वो बढ़ा रहे थे। इसको लेके भी यू, इसको लेके भी जो व्लादिमीर पुतिन थे वो काफी अनकंफर्टेबल थे। और एक और जो वजह है वो ये है कि जब रशिया और यूक्रेन के बीच में जब वॉर शुरू नहीं हुआ था तो यूक्रेन इस इंप्रेशन में था कि अगर रशिया इन्वेड करता है यूक्रेन के ऊपर तो यूएस और भी अलग-अलग जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो यूक्रेन को बढ़ चढ़कर सपोर्ट करेंगे। नो डाउट यूएसए ने यूक्रेन को सपोर्ट किया, लेकिन यूएसए का जो सपोर्ट है वो बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से सपोर्ट है। यूरोपियन यूनियन में जो सारे कंट्रीज आते हैं वो सारे के सारे कंट्रीज यूक्रेन को सपोर्ट नहीं कर रहे। उसके पीछे का रीजन है कि अप्रोक्सीमेटली जो 50% जो एनर्जी का जो इंपोर्ट है यूरोपियन कंट्रीज में वो डायरेक्टली है आपका रशिया के साथ। ऐसा होता है कि जरूरी नहीं है कि सब कंट्रीज का जो आपस में रिलेशन है वो अच्छा रहे। यूएसए सपोर्ट किया यूक्रेन को, लेकिन यूएसए ये भी ध्यान रख रहा ना कि वो किसी भी तरीके से वो डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट में रशिया के साथ वो नहीं आना चाहता है। रशिया भी काफी स्ट्रॉन्ग कंट्री है, इनके पास भी खूब सारे न्यूक्लियर वेपन्स हैं और कोल्ड वॉर का टाइम आप हम सभी को याद होगा, क्यूबन क्राइसिस भी हम सभी को याद होगा, जहां पे ऑलमोस्ट, अ, रशिया और यूक्रेन, माफी चाहूंगा, रशिया और यूएस वॉर में आ चुके थे। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं ना जिसके कारण यूएस सपोर्ट तो करेगा लेकिन वो पर्दे के पीछे रह के सपोर्ट करेगा या तो बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से सपोर्ट करेगा। एक जो लेटेस्ट खबर छपी है न्यूयॉर्क टाइम्स में रिसेंटली, उसमें यह कहा जा रहा है कि व्लादिमीर पुतिन के जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स हैं और यूएस के जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स हैं इनके बीच में बातचीत चल रही है और इनका जो प्राइम फोकस है वो ये है कि किस तरीके से सीज फायर को करवाया जाए। लेकिन साथ में एक चीज को और ध्यान रखा जा रहा है कि जितना भी एरिया जो कैप्चर किया गया है इस रशिया और यूक्रेन के वॉर में रशिया के द्वारा, उन सब पूरे एरिया को रशिया वापस नहीं करेगा, यानी कि स्टेटस क्वो को मेंटेन किया जाएगा। अब ये कह पाना मुश्किल है कि ये जो टर्म्स कंडीशन जो यूक्रेन को है वो एक्सेप्टेबल है या नहीं है, लेकिन जो सिचुएशन जिस तरीके से हो रहा है ये कह सकते हैं कि यूक्रेन के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं है कि वो रशिया का टर्म्स कंडीशन को ना माने, क्योंकि जब से हमास और इसराइल के बीच में वॉर शुरू हुआ है तब से ऐसा लग रहा है कि यूक्रेन को ऑलमोस्ट साइड कर दिया गया और जो पूरा का जो पूरा फोकस है वो इसराइल और हमास के कॉन्फ्लिक्ट की तरफ चला गया। और कहीं ना कहीं ये जो सिचुएशन हुआ है ये रशिया या व्लादिमीर पुतिन के पर्सपेक्टिव से काफी सही, काफी अच्छा हुआ है। हालांकि New York Times ने ना तो यूएसए के ऑफिशियल्स का नाम बताए हैं, रिवील किए हैं, ना तो जो रशियन ऑफिशियल्स थे उनका नाम रिवील किए हैं, लेकिन जो पूरा जो फोकस है आर्टिकल का या इंफॉर्मेशन का वो ये है कि रशिया तकरीबन बीते एक सालों से वो फोकस्ड है कि किसी भी तरीके से नेगोशिएशन हो जाए, लेकिन रशिया लेकिन रशिया के टर्म्स कंडीशन पे, पुतिन के टर्म्स कंडीशन पे, और साथ में ये भी दुनिया को ना लगे कि रशिया ने सरेंडर कर दिया या तो रशिया वॉर से पीछे हट गया। बहुत सारे ऐसे भी ऑफिशियल्स या एक्सपर्ट है जिनका एक अच्छा समझ है वॉर को लेके, उनका ये कहना है कि अगर प्रेसिडेंट ऑफ यूक्रेन डायरेक्टली अगर व्लादिमीर पुतिन से बात करते, नेगोशिएशन करते, तो शायद इस वॉर को पॉसिबली टाला जा सकता था, क्योंकि ज़ेलेंस्की को ये लग रहा था कि अगर रशिया इन्वेड करेगा तो उसे बढ़ चढ़कर सपोर्ट मिलेगा और शायद वो एज एन वॉर हीरो बन के निकलेंगे। लेकिन ऐसा लग रहा है कि जो एरिया यूक्रेन के पास था उसमें कम से कम भी तो जो 20% जो एरिया है, खास करके जो ईस्टर्न साइड का है, जैसे कि लुहांस्क हो गया, डोनेट्स्क हो गया, ये सब एरिया वो गवाते हुए दिख रहे हैं। एग्जैक्टली क्रीमिया भी किसी टाइम पे एक न्यूट्रल या एक बफर जोन था, उसको भी रशिया ने एक्वायर कर लिया। तो जब आप इस तरीके के जब आप आर्टिकल्स पढ़ते हैं, देखते हैं, तो आप कोशिश कीजिएगा कि कभी भी यूएस या रशियन सेंट्रिक माइंडसेट के साथ मत देखिएगा, मत पढ़िएगा। इंटरनेशनल रिलेशंस में कोई किसी का दोस्त या कोई किसी का फ्रेंड नहीं होता है, दुश्मन नहीं होता है, इमोशंस का यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं होता है। बस जो फोकस होता है, जो वैल्यू होता है, वो ये होता है कि आपको कहाँ से बेनिफिट्स आ रहे हैं और कैसे बेनिफिट्स आ रहे हैं। I hope कि मैं इस वीडियो में आप लोगों को कुछ अच्छा समझा पाया हूं। अगर मुझसे कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.